आनू एसी बरावर है कूली एक प्राइवेट डाइनिंग एडिया दिया था जो कि यह रहा आपके सामने रांड राइस इसके बाद आएगा बारभी की चिकन जो कि अधनन की फर्माइज पे है और इसके बाद और इसके बाद यह रही हानू और अभी हम लोग जा रहे हैं और आनू अभी देखी है वीडियो देख रही है अनू एसी बरावर है कूलिंग चेक कर दिया में पर्शिया दरबार के बाहर हम लोग कर दिया और अभी हम लोग पर्शिया दरबार के तरफ जा रहे है तो यह रहा उसको यहां पर जैसी ही आप पंट्री लोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आपको इस दुख्रो के पैलेस वगरा में आए है क्योंकि उन्हों ने इंटीर ही ऐसा किया है जैसे कि आप देख सकते हैं जो काईज उनके हिसाब से जादा लोगे और बाहर के टेबल सब फुल थे तो उन्होंने हमें एक प्राइवेट डाइनिंग एरिया था जो कि यह रहा पूरा प्राइवेट डाइनिंग एरिया काफी बड़ा था यह और इसमें जो है सेंटर में राउंड टेबल भी था यह र भी करता है वोत। और आपनापना है? हानु खाली हात्र हमाँ पिश्स खाली टोफे खाली टोस्क पिस के खाली टोस्के हानु अब हाठादा जाए पिए बाप्रे तावर्ट कैमरे पिए सबसे बड़ी चीज होती है सबके साथ मिलके खाना डिसाइड करना जो के हो नहीं पाता है तो यह वही डिसकॉशन चलगा है तो अभी देखिए अधना नवेज नाजबिन के सब डिसकॉश कर रहे हैं मेनू देखके किया ओडर करना है आगे की कनवर्डेशन में वही देखेगा आपको तो यह रहा मतन सूप जो के मैंने आदा खा लिया है और विडियो रिकॉर्ड करना भूल गया तो आदे में से ही बनाया है काफी टेस्टीर दा लेकिन काफी महंगा था तो यह रहा आपके सामने रांड राइस इसके बाद आएगा बार्बीक्यू चिकन जो के अधनान की फर्माइश पे है और इसके बाद शायद मुर्ग दर्बारी करके कुछ अधनान ने ओडर किया है वो आएगा तो यह रहा आपके सामने बार्बीक्यू चिकन और इसके बाद यह रहा आपके सामने मूर्ग दर्बारी और अभी अधनान का केक कटिंग चलिब्रेशन चालू है आनिया के साथ गिरही जाए है हाँ वो जो गाइस खाना काफी अच्छा था और होनेस रिव्यू दू तो थोड़ा महगा भी है और दो तरगी की यहाँ पर है परशन दर्बार और परश्या दर्बार परश्या दर्बार सस्ता है यह परश्या दर्बार महंगा है वीडियो आपको अच्छी लगिए तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब कमेंट करते वे जाना मिलता हूँ ऐसी वीडियो में जबता है के लिए ठैंक्यू वेरी मच